नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory ADDA पर स्वागत है। कैसे हो आप सभी? मैंने आप सभी से कहा था ना, जो मेरी बात नहीं मानते उसको पस, उनको पछताने के अलावा कुछ नहीं मिलता। और जिन बच्चों ने मेरी बात मानी होगी वो तैयारी में लग चुके होंगे। जैसे कि मैंने आप सभी को बता ही रखा था आज से दस दिन पहले, दस ग्यारह दिन पहले कि आप सभी की एग्जामिनेशन होने वाले हैं। उससे पहले भी मैंने आप सभी को बता रखा था कि दिसंबर तक आप सभी के एग्जामिनेशन हो जाएंगे। और मैंने इस बार तो डेट भी आप सभी को बताई थी कि बाईस दिसंबर से, बाईस दिसंबर को नहीं हो पाया, छब्बीस दिसंबर, बाईस दिसंबर को स्पोर्ट कोटा वाला बात ही हुई, ठीक है। उसके बाद भी कई बच्चों के फालतू कमेंट मेरे पास आते रहे, मगर मैं उनको इग्नोर करता हूं क्योंकि आपका प्यार मुझे बहुत मिलता है। बाकी मैं आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप, मैं आपको कोई इन्फॉर्मेशन देता हूं तो आप प्लीज़ इस पर माना करो। मैं आपको SSB से रिलेटेड नहीं, मैंने आपको पैरामिलिट्री से रिलेटेड और दिल्ली मतलब कि आप समझ लो कि कोई भी जॉब की तैयारी कर रहे हो, GOVERNMENT JOB की तैयारी कर रहे हो, तो अगर मैं कोई वीडियो बनाता हूं तो प्लीज़ उसको एक बार देख लिया करो, इग्नोर मत किया करो। भले वो अगर आपके काम की नहीं है, किसी दोस्त की यार की, तो मैं आपके लिए जो भी वीडियो बनाता हूं उसको एक बार जरूर देखा करो। वो कोई भी वैकेंसी हो आप प्लीज़ देखा करो उससे, क्योंकि इससे आपका ही फ्यूचर अच्छा होगा, आपको ही फायदा होगा और आपका ही सिलेक्शन होगा, ठीक है। आज की वीडियो में मैं आप सभी को SSB communication के बारे में ए टू जेड डिटेल बताने वाला हूं और आप सभी को यह भी बताने वाला हूं कि आपको तैयारी कैसे करनी है, मात्र चार से पांच दिन आपको क्या करना है। और आप सभी को रिटन एग्जामिनेशन के बारे में एक एक डाउट जो है, पहली बात तो Negative Marking, मेरिट कैसे बनेगी, आपको स्कोर कहाँ पे करना है, नंबर कितने नंबर का पेपर होगा, कितने घंटे का नंबर होगा, तो I will tell you everything about the written examination. मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब हम चलते हैं मेरे भाई, सबसे पहले आप सभी को यह बता दूं कि हमारी जो टेस्ट सीरीज है वो हमारे ऐप पर अवेलेबल है, मात्र नाइनटी नाइन रुपीज की है। आप सभी जाके इसको बाई करके कुछ दिन जो बचे हुए टेस्ट लगा लो, थोड़े से एग्जाम से फैमिलियर हो जाओ। नहीं हो पाओगे फैमिलियर तो एग्जाम में थोड़ी दिक्कत हो जाएगी। ये हमारी टेक्निकल टेस्ट सीरीज है, यानी कि जो सौ नंबर का पेपर आप सभी का होने वाला है COMMUNICATION में, उसकी पूरी टेस्ट सीरीज है, ठीक है मेरे भाई, COMMUNICATION वालों के लिए। और आप सभी से रिक्वेस्ट ये भी करूंगा कि हमारे एप्लीकेशन को एक बार आप अपडेट कर लेना, क्योंकि हमारा जो एप्लीकेशन है वो दिन प्रतिदिन बड़ा होता जा रहा है, अपडेट हो जाए, बच्चे जुड़ रहे हैं तो हम उसको अपडेट कर रहे हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर थोड़ी सी कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप उसको थोड़ा सा जाके प्ले स्टोर पे अपडेट कर लो, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। नाइनटी नाइन रुपीज़ की अभी जाके इसको बाय कर लो। अगर अभी भी मेरी बात नहीं मानते हो तो बहुत पछतावा होगा। नाइनटी नाइन रुपीज़ कोई ज़्यादा नहीं होते आप सभी के लिए, बहुत मेहनत। और टोटल दस टेस्ट सीरीज है, बायलिंगुअल है। और उसके साथ आप सभी को ये भी बता दूं, जो पहला टेस्ट है और दूसरा टेस्ट है, पहला टेस्ट में दो आप सभी को मिलेंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों अलग अलग है। बाकी उसके बाद दूसरे से लेकर जो दसवां टेस्ट है उसके अंदर जाके आपको लैंग्वेज चेंज करने को मिलेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों करने को मिलेगा, बायलिंगुअल मिलेगा, ठीक है। और सोल्यूशन भी आप सभी को मिलने वाला है। अब हम चलते हैं वैकेंसी पे चलते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि COMMUNICATION की वैकेंसी कितनी है। देखो COMMUNICATION में कंपटीशन बहुत ही कम है। पहली बात तो बच्चे ही प्रेजेंट नहीं हुए, आपको पता है फिजिकल देने ही बच्चे बहुत कम गए थे। उसके बाद पास होने का रेशियो बहुत कम है और तैयारी तो ना के बराबर है, ना के बराबर तैयारी है। और ये एग्जामिनेशन हर एग्जामिनेशन के टेक्निकल एग्जामिनेशन से थोड़ा डिफरेंट है और यहाँ मेरिट आउट, मेरिट आउट होना बहुत ही अलग सिस्टम है यहाँ पर। तो इस चीज को समझना, इसको हर एग्जामिनेशन से कंपैरिजन मत कर लेना कि अरे आर ओ आर एम की बात कर लिया, बी एस एफ की बात कर लिया, I T B P communication की बात कर लिया, नहीं, ये SSB communication यहाँ का पैटर्न थोड़ा सा अलग है, यहाँ की कट ऑफ अलग से थोड़ी बनेगी। वैकेंसी यहाँ पर देखोगे COMMUNICATION में तो 578 वैकेंसी है, वैकेंसी इंक्रीज वगैरह हो गई तो मैं अभी मुझे उतना ध्यान नहीं है क्योंकि बहुत पहले वीडियो बनाई हूँ, अगर हो गई हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना कि वैकेंसी सर इंक्रीज हुई है या नहीं हुई, तो बता देना, आप खुद बता देना, ठीक है। अब देखो मेरे भाई ये वैकेंसी के बारे में क्यों दिखाया मैंने, क्योंकि 578 पोस्ट पे आपका सिलेक्शन हो सकता है अगर आप मेरी ये बात मान के आगे के 4 दिन बस तैयारी करो, ठीक है। उसके बाद मैं सबसे पहले आप सभी को लेकर चलूंगा, आपको सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताऊंगा। तो देखो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम देखें रिटन एग्जामिनेशन के बारे में, तो रिटन एग्जामिनेशन में कॉमन इंटरेस्ट टेस्ट करके एक से बताया गया है कि कॉमन इंटरेस्ट टेस्ट होगा, और इस शब्द को थोड़ा सा ध्यान देना क्योंकि आगे इस शब्द का इस्तेमाल होने वाला है। यहाँ पर आप सभी से दो तरह के टेस्ट लिए जाएंगे और पार्ट 1 और पार्ट 2 में डिवाइड होगा। टोटल जो टेस्ट होने वाला है वो 3 घंटे का होने वाला है, 3 आवर्स ड्यूरेशन होने वाला है, ठीक है। और 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो general knowledge, mathematics, reasoning, general English और जनरल हिंदी अलग अलग रहेगा, यानी हिंदी इंग्लिश में आप सभी को चॉइस मिलने वाली है। तो यहाँ पर आप सभी के 50 क्वेश्चन आने वाले हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चन डिवाइड नहीं किए गए, हिंदी के कितने आएंगे, इंग्लिश के कितने आएंगे, ठीक है। उसके बाद हम बात करें 100 नंबर, ये 100 नंबर जो टेक्निकल सब्जेक्ट है यहाँ पर आप सभी का फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स आएगा। फिजिक्स और मैथ, फिजिक्स आप सभी का शायद 40 नंबर का आएगा और फिजिक्स मैथमेटिक्स शायद आप इस तरह से है, मैं आपको भी सही तरीके से बता दूंगा, या हमारे एप्लीकेशन जाओ वहां दिख जाएगा, ठीक है। तो वहां इससे पहले भी मैंने वीडियो बना रखी है वहां पर, ठीक है। वहां पर आप सभी को इस तरह से फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स दिखने वाला है टेक्निकल सब्जेक्ट में। इसका पेपर भी होगा, एक मॉडल पेपर भी होगा, मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप सभी को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी लिखा हुआ है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, मगर ये नाम भर का है, मगर फिर भी आपको इतना तो सोचना है कि आपको U R, E W S, O B C और एक्स सर्विसमैन को 50% लाने ही है, यानी कि 150 का 50% यानी कि 75 नंबर आप सभी को लाने ही है। उसके बाद फिर उसके आप सभी का एस सी एस टी का 45% यानी कि 75 से थोड़ा कम नंबर लेके आना है। उसके बाद यहाँ पर देखा जाए ये लिखा हुआ है final merit will be prepared on the basis of mark obtained by the candidate in written examination common interest test, यानी कि जो फाइनल मेरिट बनने वाली है वो किसके आधार पर बनने वाली है, कॉमन इंटरेस्ट टेस्ट। यानी कि आप ये समझ लीजिएगा कि इसीलिए मैंने कहा था कि कॉमन इंटरेस्ट टेस्ट को थोड़ा सा ध्यान में रखना, क्योंकि ये शब्द जो है वो यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। यानी कि आपका जो मेरिट बनने वाली है वो 50 नंबर और 100 नंबर टोटल मिला के बनने वाली है, 150 नंबर पे आप सभी की मेरिट बनने वाली है। मगर ऐसा सबके लिए नहीं है। यहाँ पर इन्होंने बोला गया है, नोट यहाँ लिखा गया है, लिखा है mere qualifying in written examination does not confer the right to any candidate for the final selection for the post. यानी कि अगर जो यहाँ पर क्वालिफाइंग जो रिटर्न क्वालिफाई कर ले तो इसका मतलब ये नहीं कि आप सभी उसमें चले जाओगे। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखें तो एक बार यहाँ फिर से लिखा गया है कि final merit list for the post of head constable electrician, mechanic workshop, staff yard, veterinary will be prepared on the basis of mark obtained in the paper 2। यहाँ पर आप सभी समझ लीजिए ना, COMMUNICATION के लिए 150 नंबर बनेगी, बाकी यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन, मैकेनिक, वर्कशॉप, स्टेप यार्ड और वेटनरी के लिए यहाँ पर पेपर 2 यानी कि टेक्निकल पेपर पे ही मेरिट बनेगी। उनके 50 नंबर को केवल उनको पास करना है, उसके अलावा कुछ नहीं करना, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये सारी चीजें हो गई। उसके बाद आप सभी का स्किल टेस्ट वगैरह जिसके लिए है, स्किल टेस्ट आप सभी का इलेक्ट्रीशियन के लिए वो होगा आप सभी के लिए, ठीक है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। यहाँ पर लिखा गया है candidate up to 3 times of the vacancy category advertise in the employment news uploaded on S P will be called for the document verification. यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में 3 गुना बच्चों को बुलाया जाएगा। मान लो अगर 600 भर्ती है तो क्षेत्र का 1800 बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बुलाया जाएगा, यहाँ पर लग गया, ठीक है। अब देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आप सभी का क्या होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद यहाँ पर अगर आप देखें तो फिर से एक फाइनल रिजल्ट की बात की गई है। इस वाले पॉइंट में देखेंगे, पांचों पॉइंट में देखेंगे तो फिर से यहाँ पर बोला गया है फाइनल रिजल्ट के बारे में। बोला गया है final merit list shall be drawn on the basis of mark obtained in written examination common entrance test. इसीलिए मैंने आपको बोला था कि आप कॉमन एंट्रेंस टेस्ट को याद रखना, क्योंकि आपकी मेरिट 150 नंबर बनने वाले। अब Negative Marking के बारे में भी देखो, अभी तक हमने जहां तक भी एनालिसिस किया है, जहां तक भी पूछा है, जहां से भी बात की है, वहां तक ये बोला गया है कि इसमें Negative Marking नहीं होती और एक क्वेश्चन आपका 1 नंबर का होता है। अब देखिए एग्जामिनेशन हॉल में आप जाने के बाद आप अपनी जिम्मेदारी पे इस बात को कंफर्म कर लेना, क्योंकि रूल रेगुलेशन ये है बदलते रहते हैं। तो आप उस समय पेपर हॉल में जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे होंगे उस समय आप इनविजिलेटर से पूछ लेना, जो पर्यवेक्षक होता है क्लास का पर्यवेक्षक या फिर जो टीचर वगैरह जिसको आप बोलते हो या फिर इनविजिलेटर बोलते हो, उससे आप पूछ लेना सर इसमें Negative Marking है या नहीं, या फिर वहाँ इंस्ट्रक्शन को एक बार जरूर पढ़ लेना, क्योंकि इसके बारे में नोटिफिकेशन में नहीं लिखा है, हमारी जानकारी के हिसाब से तो नहीं होती है, बाकी देखा जाएगा, आप एग्जामिनेशन हॉल में जरूर देख लेना, ठीक है। वहां पर भी ये चीज बोला गया। अब उसके बाद एक चीज आप समझ लीजिए कि टेक्निकल पेपर में आपको अधिक से अधिक नंबर लाना ही पड़ेगा। अब देखो क्यों लाना पड़ेगा, अभी मैं आपको बताऊं कि आईटीबीपी HEAD CONSTABLE telecom या टेलीकॉम की मेरिट आई थी, एक बच्चे के कट ऑफ पे ही नंबर है, जितनी कट ऑफ गई है सेम उतने ही नंबर है, मगर बच्चे को डिस्क्वालीफाई किया गया है केवल और केवल उसकी डेट ऑफ बर्थ की, और जो अंतर है डेट ऑफ बर्थ में वो 3 से 4 महीने का डिफरेंस है, बस इतने पे ही उसको मेरिट आउट किया गया। तो मैं आप सभी से कहूंगा कि आप सभी को टेक्निकल पेपर 2 में अधिक से अधिक नंबर लाने की कोशिश करनी चाहिए। आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि यार मैं नंबर नहीं लाऊंगा तो पास हो जाऊंगा। देखो यहाँ पर सिस्टम क्या है, यहाँ पर इन्होंने बोला है कि जब कभी टाई केस होगा, टाई केस मतलब कि दो बच्चों के नंबर अगर एक जैसे हो जाते हैं तो वहां पर क्या होगा, पहली कंडीशन उन्होंने यही बोल दी है कि a candidate who secure more marks in part 2 technical subject में will be ranked higher, यानी कि जो आप सभी का जो टेक्निकल पार्ट 2 में जो सबसे ज्यादा नंबर लाएगा उसको हायर रैंक दिएगी जब टाई केस होगा आप सभी का, ठीक है।
Where equal mark have been obtained by the candidate their merit will be fixed on the following. यानी कि जहां पर दो बच्चों के अगर इक्वल मार्क्स होते हैं पेपर वन और पेपर टू मिलाकर, तो वहां पर जो टेक्निकल पेपर में जो बच्चे का नंबर आएगा अधिक, उस बच्चे को आपका प्रायोरिटी देगा। अब देखो इससे एक बात और क्लियर होती है, अब देखो इससे एक बात और क्लियर होती है, अगर बच्चे के नंबर बराबर होंगे तो कब बराबर होंगे बताओ, जब पेपर वन और पेपर टू मिला के होंगे। अगर पेपर टू से ही नंबर ज्यादा हो गए किसी के इक्वल हो गए तो पेपर टू कोई मतलब निकल जाएगा क्या? इस बात का मतलब तब निकलता है जब पेपर वन और पेपर टू को आप मिलाते हो, यानी कि COMMUNICATION की बात हो रही है। अब मेरी बात को समझना, अगर यहाँ पर मान लो टेक्निकल पेपर ही होता और दोनों के नंबर बराबर होते तो क्या ये लाइन लिखी होती? अगर मान लो केवल पेपर टू पे अगर मेरिट बनानी होती तो क्या ये लाइन लिखी होती? अरे सिंपल सी बात है यार, जिसके नंबर ज्यादा होंगे उसको हायर रैंक मिलेगी, इसको लिखने की जरूरत नहीं थी। मगर यहाँ पर ये बात साफ कही जा रही है कि पेपर वन और पेपर टू के नंबर को मिलाया जाएगा, यानी कि डेढ़ सौ नंबर मेरिट बनेगी। मगर अगर मान लीजिए किसी दो ब-, दो बच्चों के नंबर एक जैसे हो जाते हैं, मान लीजिए उसका भी अगर 84 है, इसका भी 84 है, तो भाई मेरिट कैसे बनेगी? जो टेक्निकल पेपर टू में, जो टेक्निकल वाले पेपर में पार्ट टू में जो अधिक नंबर लाया होगा उसको वही प्रायोरिटी देंगे, यानी उसको हायर रैंक देंगे, उसके बाद वाले को उससे नीचे रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है कि एज वाली बात की गई है, जो एज में सीनियर होगा उसको सीनियरिटी दी जाएगी, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ वाला। Also equal candidate senior in the age will be higher rank, ठीक है। उसके बाद, अ, उसके बाद क्या बोला गया है, in case of date of birth also be same then the candidate will be priority based on the alphabet, यानी फिर उसके अल्फाबेटिकल अरेंजमेंट के आधार पर उनको प्रायोरिटी दी जाएगी, ठीक है। यहाँ पर बोल दिया कि ए को फर्स्ट रखा जाएगा, बी को सेकंड, सी को ना, बोले अल्फाबेटिकल जो भी अरेंजमेंट होगी उस तरह से अरेंज किया जाएगा, ठीक है। तो ये आप सभी का हो गया पूरा एग्जामिनेशन पैटर्न, ठीक है। तो आप अब बिल्कुल ध्यान में रखने का कि भाई डेढ़ सौ नंबर का पेपर है, पहला नंबर पचास नंबर का आएगा, पहला पार्ट पचास नंबर का, दूसरा सौ नंबर टेक्निकल सब्जेक्ट। और टेक्निकल सब्जेक्ट के लिए मैं आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक बार टेस्ट सीरीज से जरूर जुड़ जाएं। पचास रुपए की टेस्ट सीरीज है, आप दिन में दो टेस्ट भी लगाओगे, थोड़ा सा एग्जाम से फैमिलियर हो जाओगे, घबराहट नहीं होगी, ठीक है। अब उसके बाद देखिए चार दिन हमें करना क्या है, देखिए चार दिन हमें करना क्या है। सबसे पहले आप टेस्ट सीरीज लगाओ, लगाओ नाइनटी नाइन में, आपको फायदा पता क्या मिलेगा, आपको यह समझ में आ जाएगा कि अभी मैं क्या नहीं पढ़ा हूं, क्या नहीं पढ़ा हूं, क्योंकि हमने टेक्निकल सब्जेक्ट को बहुत प्रायोरिटी दी है, क्योंकि पार्ट वन पचास नंबर का है, वो एक्चुअली में कर लेंगे बच्चे, मगर मेन मेरिट बनेगी किस आधार पे आप सभी को समझना चाहिए कि जो टेक्निकल पेपर में ज्यादा से ज्यादा नंबर लाएगा, क्योंकि सौ नंबर वहां, वहां मेजोरिटी है, वहां नंबर की मेजोरिटी है, तो वहां पर जो स्कोर ज्यादा करेगा जाहिर सी बात है कि वही, क्योंकि पचास नंबर में स्कोर तो सभी करने वाले हैं, मगर टेक्निकल सब्जेक्ट में स्कोर किसको पता था कि क्या syllabus है क्या नहीं, तो हम तो बता रहे हैं आपको, तो आपको पता चल रहा है। नोटिफिकेशन में कुछ लिख नहीं रखा है, जो हम आपको इंटरनल इन्फॉर्मेशन देते हैं उसके आधार पर आप सभी को बता रहा हूँ। तो मैं आप सभी से कहूँगा पहले टेस्ट सीरीज लगाओ, उसके बाद खुद को बैठो, एनालिसिस करो कि क्या क्या नहीं पढ़ा है, फिजिक्स में क्या क्या नहीं पढ़ा है, केमिस्ट्री में क्या क्या नहीं पढ़ा है, मैथमेटिक्स में क्या क्या नहीं पढ़ा है। इसके syllabus के बारे में मैंने डिटेल वीडियो पहले ही बना चुकी है, एक बार मैं फिर से आप सभी को syllabus की वीडियो नेक्स्ट वीडियो कोई बना दूंगा syllabus में फिर से। देखो मैं भाई आप सभी को बताऊँ ना, मैं आप सभी को हर चीज़ तीन चार महीना, दस दिन महीना, पंद्रह दिन पहले हर चीज़ आप सभी को पहले बताता हूँ।
मगर मेरी बातों को आप इस तरह से इग्नोर करते हो ना, मैं हर बच्चे की बात नहीं कर रहा, बहुत से बच्चे मानते हैं मेरी बात, मगर कुछ बच्चे, मैं चाहता हूँ कि हर बच्चा मेरी बात माने यार। देखिए मैं आप सभी को सही राइट इन्फॉर्मेशन देता हूँ, अगर मैं गलत इन्फॉर्मेशन देता तो बात होती कि मैं छुपाता, मुंह छुपाता। मैंने अगर आप सभी को बताऊँ कि कभी एग्जामिनेशन की गलत इन्फॉर्मेशन दी आप सभी को, मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिलती है मैं आपको सही इन्फॉर्मेशन दूँ। अगर आप पहले से बात मानते तो आपको मैं ये वीडियो बनाने का कोई मतलब ही ना रहता, आपको हर चीज़ पहले से पता होती है, ठीक है। तो पहले अब कुछ चार दिन पाँच दिन आपको कुछ करना नहीं है, बस अपने आप को एनालिसिस करना है, जो जो चीज़ें छूट गई हैं उन उन चीज़ों को देखना है बस, उसके अलावा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। उसके अलावा कुछ भी नहीं करना, उसके अलावा आप बिल्कुल यहाँ पर लगे रहो, उसके अलावा कुछ भी परेशान नहीं होना, बस अपने आप को एनालिसिस करना है कि यहाँ मुझे कमी रह गई है, मुझे फिजिक्स में ये पढ़ना है, मुझे केमिस्ट्री में ये पढ़ना बाकी रह गया, बस छोटा छोटा ऊपर ओवरऑल ओवर। अगर आप पूरा syllabus कंप्लीट करने के चार दिन में जाओगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। आप टेस्ट सीरीज के माध्यम से आप ये पॉइंट आउट कर सकते हो कि क्या-क्या चीज़ें क्या-क्या चीज़ें अभी भी रह गई हैं, ठीक है। तो आप टेस्ट सीरीज के माध्यम से ये सारी चीज़ें कवर कर लोगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, बहुत। देखिए मैं अपने टेस्ट सीरीज का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको सपोर्ट करना चाहता हूँ, क्योंकि आप इतना किराया भाड़ा लगा के वहाँ जाओगे, नाइन्टी नाइन रुपीज़ के किराया नहीं लगेगा, इतना खर्चा होगा, फिर उसकी जब एग्जामिनेशन में आपको निराशा मिले। और हमारे हेल्प की वजह से काफ़ी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, चाहे वो I T B P में हो, चाहे SSB में हो, चाहे बी एस एफ में हो, चाहे सी I S F में, चाहे सी आर पी में, कई बच्चों का इस तरह से सिलेक्शन हुआ है हमारी मदद से, ठीक है। वैसे वो बात वही हो जाती है कि हम छोटे मुँह हम छोटे मुँह वाले हैं, बड़ी बातें हो जाती हैं, बस सिंपल सी बात है ये। जब जिस दिन हमारा मुँह भी बड़ा हो जाएगा, हमारी बातें भी बहुत बड़ी बड़ी हो जाएंगी, ठीक है। तो अभी हम छोटे यूट्यूबर हैं, हमारी चीज़ें दिखती नहीं है, लोग हमारी चीज़ों को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे हैं, हमारे काम को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे हैं, हमारे वर्क को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे हैं, तो सिंपल सी बात है। मगर हम जानते हैं यार, हम शेर और शेर की तरह काम कर रहे हैं और शेर को बहुत कम ही लोग फॉलो करते हैं, बाकी गीदड़ को नाचने गाने वालों को बहुत लोग फॉलो करते हैं। इसलिए हम आपके साथ मिलकर काम कर रहे हैं। मैं आप सभी को कहूंगा कि आप अपने आप को देखो, उसके अलावा कुछ भी मत सोचो। आपको चार दिन पाँच दिन में कोई कुछ कंप्लीट नहीं करा सकता। आप क्या सोच रहे हो, क्या पूरी फिजिक्स आपको कोई चार पाँच दिन में कंप्लीट कर देगा, कोई केमिस्ट्री कंप्लीट कर देगा, कोई मैथमेटिक्स, कोई भी कंप्लीट नहीं कर सकते। अब आपको अपने ऊपर ही चार पाँच दिन सोचना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि कहाँ कहाँ से थोड़ा थोड़ा मुझे बचा हुआ है, यहाँ यहाँ से बचा हुआ है, यहाँ यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, यहाँ यहाँ देख, ये चीज़ आप सभी को टेस्ट सीरीज के माध्यम से ही पता चलेगी और किसी से पता नहीं चलेगी, ठीक है। तो मेरी बात मान लो एक बार लास्ट टाइम और अपने पेपर को अच्छा कर लो। बाकी मैं आप सभी को पेपर के रिव्यू के साथ मिलूंगा छब्बीस तारीख को। और, और भी जो एग्जामिनेशन है, जैसे कि और भी जो एग्जामिनेशन बचे हुए हैं SSB वगैरह के, एसआई वगैरह के एडमिट कार्ड अभी नहीं है, वो भी भाई तैयारी में लग रहे हो। ये समझ लो कि उनके लिए एक सुनहरा मौका मिल चुका है, उनको भी, उनके भी एग्जामिनेशन होंगे, क्योंकि एक साथ कई सारे एग्जामिनेशन कराना संभव नहीं था, प्रॉब्लम हो जाती और ओवरलैप होती, वो आपके लिए ही बेनिफिशियल। कोई communication का जिसने फॉर्म डाला था वो si communication का भी फॉर्म डाला था, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल है। तो प्लीज़ इसको अच्छी पॉजिटिव तरीके से रहें और तैयारी में लगे रहे। बाकी जैसे कोई अपडेट आएगी मैं उसके बारे में भी आप सभी को बताऊंगा, ठीक है मेरे भाई। आप सभी के लिए मैं कहूंगा कि इस बार कंपटीशन कम है, आप अपनी प्रिपरेशन अच्छी कर लोगे तो सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। चलिए फिर अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.